दोस्तों आप सभी का स्वागत है Aman Techs यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि स्पर्श पोर्टल पे 2023 में आपको कब अपना LifeCertificate Submit करना है, क्योंकि दोस्तों आप जानते ही हैं कि आपको डिफेंस पेंशन्स को सुचारू रखने के लिए यहाँ पे हर साल अपना LifeCertificate Submit करना होता है। तो यहाँ पे आपको 2023 में कब तक जो है अपना LifeCertificate Submit करना है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि स्पर्श पोर्टल पे LifeCertificate Submit करने की लास्ट डेट जो है वो 28 फरवरी 2023 है। अगर आप उससे पहले पहले जो है अपना LifeCertificate Submit नहीं करवाते हैं तो उसके बाद जो है आपकी पेंशन में आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में आपकी पेंशन जो है वो क्रेडिट नहीं होगी। तो इसलिए जो है आपको 28 फरवरी 2023 से पहले अपना LifeCertificate Submit कर लेना है। तो दोस्तों अगर आपने अपना LifeCertificate Submit कर दिया है तो यहाँ पे अब आपको 2023 में अपना LifeCertificate कब Submit करना है तो चलिए वो जानते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको सिंपल यहाँ पे अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में सिंपल आपको गूगल में टाइप करना है PCDA। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे pcdapension.nic.in की साइट का लिंक आपको देखने को मिलेगा। सिंपल आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद जो है होम पेज आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्पर्श माइग्रेटेड PPO, यहाँ पे आपको न्यू देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आपको चेक Indentification Status के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने know your Sparsh PPO and identification status का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों अब आपको यहाँ पे सेलेक्ट ऑप्शन फॉर सर्च का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपको यहाँ पे Sparsh PPO number, e PPO number, regimental number या फिर बैंक अकाउंट नंबर के थ्रू जो है आप यहाँ पे अपना Indentification Status चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम यहाँ पे स्पर्श पीपीओ नंबर एंटर करेंगे तो हम यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद एंटर ऑप्शन वैल्यू में आपको ऑप्शन वैल्यू एंटर करनी है जिस भी ऑप्शन को आपने ऊपर सेलेक्ट किया है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन वैल्यू एंटर कर देते हैं एंड उसके बाद आपको नीचे कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये आपको इमेज वेरिफिकेशन के ऑप्शन में एंटर करना है एंड उसके बाद आपको Submit के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी कि आपका ओरिजिनल पीपीओ नंबर क्या है एंड उसी के साथ आपका name and Sparsh PPO number आपको देखने को मिल जाएगा। एंड उसके साथ ही यहाँ पे आपने जो अपना लास्ट आइडेंटिफिकेशन करवाया था यानी कि LifeCertificate जब Submit करवाया था उसकी डेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। दोस्तों ये LifeCertificate Submit किया गया था 7 नवंबर 2022 को। दोस्तों अब यहाँ पे नेक्स्ट जो ड्यू डेट है यहाँ पे LifeCertificate Submit करने की, उसकी भी डेट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे इसकी जो लास्ट डेट है Submit करने की वो है 30 नवंबर 2023 को, यानी कि नवंबर मंथ में जो है यहाँ पे 30 नवंबर से पहले पहले हमें यहाँ पे अपना LifeCertificate फिर से Submit कर देना है। दोस्तों यहाँ पे जो है हमने जो अपना लास्ट आइडेंटिफिकेशन यानी कि LifeCertificate Submit किया था वो यहाँ पे उसका मोड क्या रहा था, मोड ऑफ आइडेंटिफिकेशन का, तो वो रहा था जीवन प्रमाण का। जिस भी तरीके से आप अपना LifeCertificate Submit करेंगे उसका भी मोड ऑफ आइडेंटिफिकेशन में आपको देखने को मिल जाएगा। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको ये भी देखने को मिल जाएगा कि आपका स्पर्श पोर्टल पे आधार नंबर अपडेटेड है या फिर नहीं है। अगर अपडेटेड है तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। एंड उसी के साथ आपका पैन नंबर अपडेटेड है तो वो भी देखने को मिल जाएगा। एंड मोबाइल नंबर कौन सा अपडेटेड है उसके लास्ट के 4 डिजिट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड बैंक अकाउंट नंबर भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप ये चेक कर सकते हैं कि 2023 में कब आपको अपना LifeCertificate Submit करना है। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.